साथियों, कांग्रेस के राज में न जवान की परवाह की जाती है, न किसान की परवाह की जाती है। जवानों के बाद अब मैं विस्तार से किसानों की भी बात करूंगा। सत्तर साल में पहली बार देश की किसी सरकार ने किसानों की आय बढ़ाने के बारे में सोचा है, तो वो हमारी सरकार है, एनडीए की सरकार है। किसानों की एक एक परेशानी समझकर, भविष्य की जरूरतों को समझकर, बीज से लेकर के बाजार तक हमारी सरकार ने नीतियां बनाई और उन्हें लागू कर रही है। हम बहुत ईमानदारी से, बहुत परिश्रम से किसानों को खेती से जुड़े संकटों से बाहर निकालने का प्रयास कर रहे हैं। लेकिन देश के किसानों को कांग्रेस का इतिहास, उसकी नीतियां, उसकी सच्चाई, उसकी धोखाधड़ी कभी भी नहीं भूलनी चाहिए। कांग्रेस के पास इस बात का क्या जवाब है कि जब वो दस साल तक सत्ता में रही तो क्या उसने स्वामीनाथन कमेटी की रिपोर्ट को लागू क्यों नहीं किया? आखिर किसका दबाव था? क्यों उसने MSP जैसे अहम विषय को जमीन के भीतर ही गाड़ दिया था? इस बात का जवाब कांग्रेस कभी नहीं देगी और न ही उसका बनाया इकोसिस्टम उससे कभी जवाब मांगेगा। लेकिन भाई और बहनों, केंद्र की एनडीए सरकार ने किसानों की आय बढ़ाने के लिए MSP पर स्वामीनाथन कमेटी के रिपोर्ट को लागू किया। खरीफ और रबी की बाईस फसलों पर आज MSP को सुनिश्चित किया गया है। कांग्रेस का इकोसिस्टम आपको कभी ये नहीं बताएगा कि सिर्फ इस एक फैसले से, और ये बहुत महत्वपूर्ण बात है, सिर्फ इस एक फैसले से हमारे देश के किसानों को साठ हजार करोड़ रुपए से ज्यादा मिलना तय हुआ है। साठ हजार करोड़ रुपए का फायदा। भाइयों और बहनों, मैं कांग्रेस से यह भी जानना चाहता हूं कि आखिर वो किसका दबाव था जो वो यूरिया की शत प्रतिशत नीम कोटिंग करने के फैसले से भागती रही। हमारा देश का किसान यूरिया के अभाव में लाठियां खाता था। कांग्रेस की सरकार उसका तमाशा देखती रही। साथियों, मैं देश को फिर याद दिलाना चाहता हूं कि यही कांग्रेस सरकार थी जब किसानों से फसल बीमा के लिए 15% से ज्यादा प्रीमियम लिया जाता था। बीमा की राशि में भी कैपिंग होती थी। 30% फसल का नुकसान हुआ है या 40% का, इसी में भी बड़े-बड़े घोटाले के खेल खेले जाते थे। प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना लाकर हमारी सरकार ने किसानों की इन सारी समस्याओं को दूर किया। आज अलग-अलग फसलों पर सिर्फ 1.5% से लेकर 5% तक का प्रीमियम, प्रीमियम किसानों से लिया जाता है। 100 रुपये में सिर्फ 1.5 रुपया, ज्यादा से ज्यादा 5 रुपया। अगर मैं पिछले 2 वर्ष का आंकड़ा दूं तो किसानों से प्रीमियम के रूप में 8,000 करोड़ रुपया लिए गए पूरे देश में। पूरे देश में 8,000 करोड़। लेकिन आपदा के बाद, फसल खराब होने के बाद किसानों को 33,000 करोड़ रुपए से ज्यादा की मदद उससे मिली। 8,000 के सामने 33,000 करोड़ किसान के पास गया। यानी जितना किसानों से लिया उससे 4 गुना से ज्यादा वापस किया गया। साथियों, बीते कुछ समय से कर्ज माफी को लेकर भी कांग्रेस बड़ी-बड़ी बातें कर रही है, लेकिन ये भी सिर्फ धोखा है, झूठ है। कर्नाटक में कांग्रेस ने किसानों से कर्ज माफी का वादा किया था, सिर्फ 10 दिन की बात कही गई थी, लेकिन आज 6 महीने बाद सच्चाई कुछ और है। अभी 2-3 दिन पहले ही अखबारों ने विस्तार से रिपोर्ट छापी है कि कर्नाटक में 6 महीने में 1000 किसानों को भी कर्ज माफ नहीं हुआ है। सोचिए, 1000 को भी नहीं। सैकड़ों किसानों के खिलाफ अदालतों ने कार्रवाई शुरू कर दी है, उनके खिलाफ गिरफ्तारी का वारंट निकल रहा है। कांग्रेस पूरी ताकत लगा रही है कि ये सच्चाई दब जाए, छिप जाए, देश के किसानों के सामने न आए।
लेकिन किसानों से की जा रही है धोखाधड़ी उन्हें हमेशा हमेशा के लिए बर्बाद कर देने वाली। कांग्रेस की साजिश को बीजेपी सरकार घर घर जाकर के पहुंचाएगी। साथियों, याद करिए 2008 में भी कांग्रेस ने देश भर के किसानों को ऐसी ही कर्ज माफी का वादा किया था। तब देश के किसानों पर 6 लाख करोड़ रुपए से ज्यादा का कर्ज था, लेकिन कांग्रेस सरकार ने कर्ज माफी की कितनी की? 6 लाख करोड़ का कर्ज, और किया कितना? सिर्फ 60,000 करोड़। कहां 6 लाख करोड़ और कहां 60,000 करोड़। कितना बड़ा धोखा। इतना ही नहीं, कर्ज माफी की आड़ में ऐसे 35 लाख लोग करीब करीब वो निकल आए जो कर्ज माफ कर दिया गया, लेकिन वे कर्ज माफी के हकदार ही नहीं थे, पिछले दरवाजे से रुपये मार गए। भाइयों और बहनों, खेती किसानी से जुड़ा कोई भी सेक्टर हो, कांग्रेस ने उसे मजबूत करने की और कभी भी ध्यान नहीं दिया। फूड प्रोसेसिंग हो, बीज की क्वालिटी में सुधार हो, एग्रीकल्चर रिसर्च हो, खेती से आय बढ़ाने वाले अन्य साधन हो, सिंचाई की व्यवस्था हो, जितना प्रोत्साहन इन्हें सरकार से मिलने चाहिए था वो कांग्रेस ने कभी नहीं दिया। आज सैकड़ों नए कृषि विज्ञान केंद्र खोलकर 17 करोड़ से ज्यादा सोइल हेल्थ कार्ड देकर, फूड प्रोसेसिंग में 100% एफडीआई करके देश भर में सैकड़ों नए स्टोर हाउसेस खोलकर पूरी सप्लाई चेन को मजबूत करके किसानों का खर्च कम करने और फसल की उचित कीमत दिलाने का प्रयास किया जा रहा है।